एल एक्वल तू लिमिट x चेंगे जीरो रूट अंडर cos2x प्लस 1 प्लस 3x तु दी पावर 1 बाई 3 बाई 2 यह सब रूट अंडर पूरा है माईनस q रूट फोर cos3x माईनस लॉन 1 प्लस x तु दी पावर 4 डिवाईड बाई 4 और लू डिवाईड बाई में x है देखो X 0 है तो नीचे 0 है और उपर भी X 0 रखेंगे तो देखो cos 01 यह 1 2 by 21 minus यह 4 minus और यह कितना होगा देखो यह 4 into आ जाएगा तो log 1 का value तो 0 हो जाएगा तो 4 by 4 1 तो 1 minus 1 0 तो देखो यह 0 by 0 के form में आ रहा है तो हम लोग LH rule लगाते हैं क्योंकि denominator में X है जिसका differentiate करें तो 1 आ जाएगा है और फिर 0 by 0 हट जाएगा इसलिए यहाँ पर LH rule लगाते हैं जिसके लिए हम लोग को लिखना पड़ेगा पहले limit X tends to 0 है उपर में power 1 by 2 लिखते हैं देखो cos 2X plus 1 plus 3X का power में 1 by 3 और यह देखो पूरा का root है न तो पूरा का power में 1 by 2 लिखते हैं और 1 by root 2 बाहर लिखते हैं minus यहाँ देखो 1 by 4 के power में 1 by 3 बाहर लिखते हैं और यहाँ हो जाएगा 4 cos cube X minus log 1 plus X to the power में 4 ठीक है यह हो गया इसका whole power में 1 by 3 हो जाएगा और divide में X है अब यहाँ पर हम लोग LH rule लगाते हैं LH rule क्या होता है numerator और numerator को अलग-अलग इसका differentiate करना होता है तो limit X tends to 0 1 by root 2 का 1 by root 2 ओके इसका differentiate करते हैं तो root है ना power 1 by 2 है यह कितना होगा यह होगा 1 by 2 root 1 by root X का difference है कितना हो तो 1 by 2 root X होता है ना तो 1 by 2 root root मतलब यह root under हो जाएगा cos 2 X plus और यह 1 plus 3 X के power में 1 by 3 होगा और अंदर में जो function है उसका differentiation तो cos 2 X का minus 2 into sin 2 X होगा और plus यह देखो 3 into 1 by 3 into 1 plus 3 X का power में minus 2 by 3 होगा यह 3 किसले लिखे है क्योंकि 3 X है ना इसलिए देखो minus का minus 1 by 4 के power में 1 by 3 होगा इसके बाद इस पूरा का differentiate करेंगे तो 1 by 3 तो आएगा ना 1 by 3 और पूरा का power कितना होगा minus 2 by 3 क्योंकि 1 by 3 minus 1 होता है तो 4 cos cube X minus log 1 plus X to the power में 4 और इसका power होगा minus 2 by 3 और साथ में अंदर वाला function का differentiation देखो 4 cos cube X है ना यह होगा minus 12 cos square X sin X minus 12 cos square X sin X होगा और minus log का कितना होगा 1 by X तो 1 by 1 plus X to the power में 4 इतना हो जागा अब 1 plus X का 1 खतम इतना बचा और नीचे हमें कितना होगा 1 क्योंकि X का है तो अब देखो जब X का विलोग 0 रखेंगे तो final value मिल जागा जब X का विलोग 0 रखते हैं ठीक है तो यह देखो यहां से लेकर यहां तक तो bracket करना पड़ेगा 3 यह 3 कट गया तो sin 2 X तो यह 0 खतम और यह कितना हो जागा 3 X 0 तो 1 के power minus 2 by 3 1 बचाना तो उपर में हो गया 1 ठीक है उपर 1 हो गया नीचे कितना हो गया 2 into root 2 तो 2 root 2 हो गया और इसका value कितना होगा देखो यह 1 के power 1 by 3 1 cos 0 1 तो यह root 2 बचाना तो यह root 2 हो गया ठीक है देखो minus 1 by 4 के power 1 by 3 into 1 by 3 है और यह देखो यहां पर X का value 0 रखेंगे तो log 1 बचेगा जिसका value 0 होता ठीक है खतम यह 4 4 into cos 0 1 तो 4 4 के power minus 2 by 3 तो यह कितना होगा यह होगा 1 by 4 के power में 2 by 3 ठीक है अब देखो यहां पर sin X है न तो यह तो 0 खतम और यह कितना होगा minus 1 by 1 तो minus 1 बचाना ठीक है यह होगा minus 1 तो यह value आ गया इसको solve करते हैं तो 1 by यह होगा 4 यह minus और यह minus तो बीच में plus हो जाएगा और 4 के power 1 by 3 4 के power 2 by 3 4 के power 3 by 3 मतलब 1 तो 1 by 4 ना तो plus हो जाएगा 1 by 4 into 3 1 by 12 जब इसको solve करेंगे तो यह आ जाए कितना 3 plus 1 by 4 plus 1 by 12 ले LCM 12 आ जाएगा और 4 3 3 plus 1 अच्छा यहाँ पर देखो जब log 1 plus x के power 4 है इसका डिफ्रेंस तो 1 by 1 प्रेंस के power 4 होगा और फिर 1 plus x के power 4 का डिफ्रेंस तो यह होता है 4 into 1 plus x के power में 3 होगा ठीक है तो यहाँ पर minus 4 आ जाएगा minus 4 ठीक है तो वो minus 4 और यह नीचे में 4 तो यह आ जाएगा plus 1 by 3 बचेगा save ठीक है plus 1 by 3 तो जब यहाँ पर plus 1 by 3 बचा तो इसका value देखो find करते हैं इसका value कितना हो जागा 1 by 4 plus 1 by 3 यह होगा 7 by 12 अब देखो question में दिया हुआ है कि this जो L है वो A by B के form में है जहाँ A और भी relative prime है तो A plus B का value बताना है तो जब इसको हम लोग A by B के form में लिखेंगे तो A का value हो जाएगा 7 और B का value हो जाएगा 12 तो A plus B का value find करना था A plus B का value कितना आ जागा 7 plus 12 मतलब 19 तो A plus B का value 19 आ गया यहां लिखेंगे A plus B का value find करना था जो आ गया 19 यही होगा answer